ससुराल हर लड़की का सपना होता है और वहां पर बिताया पहला दिन शायद ही कोई लड़की हो जिसे याद न रहे ऐसी ही ये कहानी है करिश्मा की जिसका ससुराल में पहला दिन होता है नई नवेली सेहमी सी दुलहन करिश्मा सुबह तरके पांच बजए उठ जाती है और सोचती है हाई राम सुबह के पांच बजगे और मैं अभी तक सो रही हूँ जलदी से उठकर नहा लेती हूँ नहीं तो सब लोग क्या कहेंगे करिश्मा जलदी से नहा कर बाहर आती है और पूजा पाट करके किचन में चली जाती है अरे, अभी तो ठीक से सुबा भी नहीं हुई फिर ये किचन में से कैसी आवाजे आ रही है कहीं अपने यहां कोई चोर तो नहीं आ गया चोर, चोर, चोर बेचारी करिश्मा किचन में नाश्टे की तैयारी कर रहे थी लेकिन अपनी सास का शोर शराबा सुनकर वो डर जाती है और जल्दी से बाहर आकर पूछती है शोर, कहा है चोर माजी जल्दी बताईए, मैं अभी डंडे से उसकी पिटाई करती हूँ किचन में, किचन में चोर है वहां से तरह-तरह की आवाजी आ रही है लेकिन किचन में तो मैं हूँ माजी और वहां तो कोई नहीं है अच्छा, फिर तो बहु तू ही होगी मैंने खटर-पटर की आवाज सुनी तो मुझे लगा शादी वाले घर में कोई चोर-चोरी के इरादे से घुसाया है पर बहु तू इतनी सुबह-सुबह किचन में क्या कर रही है जी, वो मैं नाश्ते की तैयारी कर रही थी अरे, इतनी जल्दी, सारा दिन पढ़ा है अभी ये काम तो बाद में भी हो जाएगा पहले तु जाकर आराम कर ले शादी की तैयारियों में ठक गई होगी जा बेटा, आज तो पहला ही दिन है जा, जाकर आराम कर हाई, कितनी अच्छी सास मिली है मुझे जो आराम करने के लिए कह रही है और एक मेरी मा थी, जो सूरज निकला भी ना हो, फिर भी सूरज कब का निकल गया, आदा दिन हो गया, कब उठेगी कहकर जल्दी उठा देती थी, यहाँ तो सूरज निकलने के बाद भी सासुमा कह रही है सोजा सोजा, करिश्म खोश होकर अपने कमरे में निशिन थोकर सोने चली जाती है, सोते सोते उसे काफी देर हो जाती है, तभी हॉल में बैठी उसकी बुआ सास और मामी सास बाते बनाने लगती है और कहती है हाई, हमका इतनी दूर लखनव से सोती बहु को परदा डालते हुए कहता है रजत जल्दी से अपने कमरे में जाता है और करिश्मा को उठाते हुए कहता है करिश्मा, जानो उठ जाओ बेबी जल्दी से उठकर नहा लो, सब रिष्टिदार बाहर तुम्हारा इंतजार कर रहे है जी, मैं तो सुबह पांच बजे उठकर ही नहा कर पूजा पाट करके नाश्ता बना लिया था लेकिन मा जी ने कहा भी सो जा इसलिए आकर सो गई हाई मेरी नई नवीली दुलन सुबह पांच बजे से उठकर ही तब तो तुम अभी आराम कर लो नहीं, अब मेरी नीन पूरी हो चुकी है कहिए आपको कुछ कहना था क्या रज़त करिश्मा को सारी बात बताता है और कहता है अब मुझे तो ये बिल्कुल भी बरदाश नहीं कि कोई मेरे सामने मेरी बीवी की बुराईया करे चलो अब जल्दी से तयार होकर बाहर आजाओ सब तुम्हारा इंतजार करें इतना कहकर रज़त बाहर चला क्या हाई जी ये क्या हो रहा है मेरी पीट पीछे कल तक जो रिष्टेदार मुझे आशरवात दे रहे थे आज एक ही दिन में मुझे जाने बिना मेरे बारे में अपनी राय देनी भी शुरू करती फिर करिश्मा तयार होकर बाहर आ जाती है और उनसे पूछती है बुआ जी मामी जी आपने नाश्ता कर लिया हाँ बहू तुझे क्या लगा अगर तु खाना नहीं देखी तो क्या हम भूखे ही रहेंगे वैसे तुने टाइम देखा क्या हुआ है तभी वहाँ सरोज आ जाती है अरे ये बिचारी तो सुबह पांच ही बजे उड़ गई थी नहाकर पुझा पाट करकर सबका नाश्ता इसी ने तो बनाय था वो तो काफी सुबह थी इसलिए मैंने ही कहा इसको जाकर सोने के लिए अरे दीदी बहूं को तो जितना दबा कर रखा जाए उतना ही वो काबू में रहती है अगर जरा भी धील दे दी तो फिर ये हाथ से निकल जाती है ये कैसे रिष्टेदार है बहू का आज पहला दिन है और उसे आशरवात देने की बज़ाय दबाने की बात की जा रही है मैं बहू हूं कोई जानवर थोड़ी न जो मुझे दबाया जाए अभी करिश्मा इसी सोच में पड़ी हुई होती है कि तभी पीछे से आवाज आती है बाभी जल्दी से चलो और अपना सूटकेस खुल कर दिखाओ क्यों उसमें क्या-क्या सामाना आया हमारे लिए हाँ जी चलिए सब कमरे में अरे कमरे में क्या चलिए तुम अपना सूटकेस यहां लेकर आओ अरे यहां लाने की क्या जरूरत है करिश्मा बेटा जो जिसके नाम का है दे दोसको अच्छा पापा ऐसा कैसे ननत को पूरा हक है अपनी पसंद का सामान लेने का जो रिवाज है हम तो वही लेंगे हाँ हाँ जैसे तेरी माने तो हमें बड़ा अपनी पसंद का दिया था ना जो तू अपनी भाबी से मांग रही है अरे कैसी बात कर रही है आप आपने तो मेरी सबसे पसंदिदा जरकन वाली सारी पर हाथ रख दिया था और मैं बेचारी मना भी ना कर पाई बेचारी करिश्मा भारी सूटकेस उठा कर हॉल में लाती है और जैसे उसका सूटकेस खुलता है तो उसकी पसंदिदा सारी उसकी नरत तान्या ले लेती है और वो बेचारी मन ही मन सोचती है हाई ये तो मेरी फेवरेट सारी है अच्छा अब मेरे निकलने का वक्त हो रहा है लेकिन सोच रही हूँ जाने से पहले एक बार नई बहु के हाथ का मीठा चकलू हाँ हाँ जरूर बुआ जी आप बैठिये मैं भी आप सब के लिए हलवा बना कर लाती हूँ हलवा नई भाबी हमारे हाँ तो मीठे में बहु खीर ही बनाती है तो आपको भी वही बनानी है खीर करिश्मा की मा ने मीठे में हलवा बनाना सिखाये था वो भी उसने शादी से हफता भर पहले ही सीखा था हे भगवान मैंने तो मा से हफता भर हलवा बनाने की ट्रेनिंग ली थी लेकिन खीर कैसे बनाते वो तो मुझे आता ही नहीं एक काम करती हूँ जो हलवे की रेसिपी है वहीं खीर के लिए इस्तिमाल करती हूँ कुछ दिर बाद करिश्मा खीर लेकर आती है हम्, भुने हुए चावल की तो अच्छी खुस्बू आ रही है बस जरा दूद में चावल ठीक से मिक्स नहीं हो पाए येलो बहू तुम्हारी पहली रसोई का सगुन बुआ सोने की चेन बहू को गिफ्ट में देती है मामी साज भी उसके लिए सोने की अंगूठी लाई होती है आप सब ने मेरी बहू को समझा वही हमारे ले काफी है इन सब चीजों की कोई जरूरत नहीं थी जरूरत कैसे नहीं थी दीदी ये क्या तुम्हारी ही बहू है हमारी नहीं हाँ इसकी एहमियत हमारे लिए भी उतनी ही है जितनी तुम्हारे लिए बहु अब तु ठक गई होगी जा बेटा अपने कमरे में जाकर आराम कर करिश्मा उन सब के पैर छुकर कमरे में चली जाती है आज शाम को बहु के ममी पापा आने वाले हैं देखते हैं क्या लेकर आते हैं वही लाएंगे जो तुम्हारे लाये थे खाली हाथ ही आएंगे और क्या और जो शगुन से पहले ट्रक भर कर आया था उसका क्या वो तो आपको याद नहीं चलो अब तो मैं चली अपने घर आप दोनों ननित भाबी शादी के 30 साल बाद भी लड़ती ही रहो हाँ हाँ मैं भी चलती हूँ इसके बाद वो वहाँ से चली जाती है शाम को करिश्मा के माता पिता उसके ससुरा लाते है अरे आए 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 भाई साब भेंजी कैसी है समधन जी आप मैं तो कब से शाम होने की रहा देख रही थी कहा है मेरी लाडो वो तैयार हो रही है वैसे शाम की रा क्यों देख रही थी अब तो एक ही घर है पहले ही आ जाती जी वो तो है उधर करिश्मा रजट से कहती है सुनो जी मुझे न शर्म आरी है साड़ी पहन कर ममी पापा के सामने जाने में आज तक पहनी नहीं न करिश्मा सुट पहन कर तैयार हो जाती है और सबके सामने आ जाती है लो जी आ गई हमारी बहु देखो तो सुट में कितनी प्यारी लग रही है बहु तुना सुट भी पहना कर बड़ी प्यारी लगती है सुट में इसके बाद करिश्मा को सब अच्छा लगने लगता है उसकी शादी का पहला दिन उसके लिए खटा मीठा भरा रहता है लेकिन प्यार करने वाले पती, सास, ससुर और ननत पाकर वो खुश हो जाती है